Go through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and
Hey guys welcome back Sweta Kujur vlogs channel. उम्मीद करती हूँ कि अच्छे होंगे। मैं भी एकदम मस्त हूँ। भाई बारिश का मौसम हो गया है स्टार्ट और इतना अच्छा मौसम है कि जी करता है कि दिन भर सोते रहूँ और पर सोने से नींद आता नहीं है। फ़िलहाल मैं हूँ अभी घर के बाहर और मेरा घर के सामने तो देख सकते हो पूरा कबाड़ा, पूरा पानी की वजह से यहाँ पे कीचड़ कीचड़ हो जाता है और मैं बारिश हो रहा था इसकी वजह से गाड़ी को ढक करके रखी हूँ ताकि मेरे गाड़ी का कलर ना उड़ जाए। अब गर्मी के दिन में तो ढक के रखना ही पड़ता है, अब बरसात के दिन में बा, बारिश से डर। घर के सामने देख सकते हैं पूरा शांत माहौल, कोई भी नहीं दिख रहा है, सब घर के अंदर लगता है चना मटर भूंज भूंज के खा रहे हैं ऐसे बारिश के मौसम में। और थोड़ी देर पहले बारिश रुकी हुई है और मेरा घर पूरा बर्बाद हो गया था, तो मैं फ़िलहाल तो बनवा ली हूँ, तो अभी पूरा ठीक हो गया है क्योंकि लास्ट टाइम जब तूफ़ान आया था, बारिश आया था, उस समय पूरा सामने सामने का खप्पर पूरा गिर गया था। और ये आप लोग देख सकते हो गिरा हुआ खप्पर, पूरा खप्पर गिर गया था और दीवार साइड से पूरा पानी चू रहा था और अंदर तो पूछो ही मत, पूरा पानी घुस गया था उस दिन। इतना ज़बरदस्त वाला आंधी तूफ़ान और बारिश हुआ था। अंबिकापुर में तो उतना खास बारिश नहीं हो रहा है इस बार, बहुत ही कम, बस थोड़ा थोड़ा होता है, फिर उसके बाद में दिन भर बस ऐसे ही थोड़ा थोड़ा होते रहता है, या तो फिर थोड़ा सा होगा फिर उसके बाद बंद हो जाएगा। मतलब पता ही नहीं चल रहा है कि बरसात का मौसम भी है। तो आप लोग कहाँ कहाँ से देख रहे हो वीडियो और कहाँ पे कितना ज़्यादा बारिश हो रहा है, आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताइए ताकि मुझे भी पता चले कि कितना बारिश हो रहा है आप लोगों के साइड में। गाइस तो सामने जो बांस का पेड़ दिखाई दे रहा है, यहाँ पे ना बहुत ज़्यादा सांप निकलता था, तो यहाँ पे जो बिल वगैरह है उसमें सांप रहता था, जिसकी वजह से वहाँ पे आग लगा दिए थे, तो पूरा ये जल के भस्म हो गया है। और एक साइड का बचा हुआ है, उस साइड थोड़ा हरा भरा है और इधर का तो पूरा सूख जा रहा है। और यहाँ पे चिड़िया देख सकते हो, ये छोटे छोटे चिड़िया यहाँ पे रहते हैं। गाइस तो ये है हमारे कॉलोनी का टंकी और ये है खाने वाला पौधा। कौन कौन जानते हैं इसको और कौन कौन खाते हैं कमेंट करके बताइएगा। जिसके पास सब्जी ना रहे ना, यहाँ पे आकर के ले सकते हो। तो इसको खाते हैं, पर ये ना थोड़ा कोचता है, पर बनाने से ना बहुत अच्छा लगता है।
गाइस तो और एक मैं यूनिक चीज़ दिखाती हूँ आप लोगों को। ये है हमारी भाषा में अमड़ो बोलते हैं, पता नहीं आप लोग क्या बोलते हैं, कमेंट करके बताइएगा। तो ये जो पेड़ है, इसमें जो फल लगे हुए हैं, इसका अचार गाइस मेरे को ना बहुत पसंद है। ये देख सकते हो आप लोग, गेस कर सकते हैं आप लोग क्या बोलते हैं, पर हम लोग अमड़ो बोलते हैं, खट्टा खट्टा सा लगता है। और यदि किसी को दस्त वगैरह हो गया तो इसका जो छाल होता है उसको पीस करके पा, उसका पानी को पीने से ना ठीक हो जाता है। वो देसी दवाई है। और ये छोटा सा पेड़ है लेकिन काफ़ी फला हुआ है, ये देख सकते हैं। तो यहाँ पे मछली पाले हैं, ये हमारे कॉलोनी का तालाब है। ये देख सकते हो मछली, छोटे छोटे मछली हैं पूरा। और यहाँ पे छोटा कमल फूल और बड़ा कमल फूल है, वो देखो उधर दिख रहा है, वो है बड़ा कमल। और ये नीचे बड़े बड़े जो पत्ते दिख रहे हैं इसमें छोटे कमल फूलते हैं। तो उधर जो साइड में है ना वो है छोटा कमल। और गाइस जब सुबह सुबह जब खिलता है ना इतना प्यारा लगता है कि मैं क्या ही बताऊं। मछली मेरे को देख करके तो भाग ही गया और उधर आधा बह करके निकल जा रहा है, पर उसको रोकने के लिए जाली लगाए हुए हैं। ये देख सकते हो जाली लगाए हैं, पूरा मछली उधर जा रहा है। वो देखो छोटा छोटा मछली। गाइस तो मेरे घर के सामने ना पहले इतना ज़्यादा झाड़ रहता था ना कि रात के समय सोने में डर लगता था घर के अंदर में। पर मैं बेड के ऊपर में सोती थी तो मुझे उतना डर नहीं लगता था, पर मेरी बहन नीचे सोती थी भाई, वो लड़की ना बिल्कुल भी नहीं डरती थी। वो तो वैसे भी साथ में सोती ही नहीं थी और नीचे सोती थी और बिंदास सोती थी। और कभी कभी जो बिच्छू होता है ना वो सब पूरा घुस जाता था घर के अंदर में। देख रहे हो मेरा घर, उसमें मैं रहती हूँ, तो बिच्छू वगैरह घुस जाता था, पर फिर भी मेरी बहन नहीं डरती थी। इतनी निडर लड़की है भाई। और मैं बेड के ऊपर में सोती थी पूरा, ये सोच कर के मैं पूरा मच्छरदानी लगाती थी कि कहीं चढ़ ना जाए, तो पूरा मच्छरदानी को दबा करके सोती थी। और ये पूरा जो खाली एरिया है ना पूरा जंगल झाड़ से पूरा भरा हुआ था, मतलब इतना झाड़ी हो जाता था, पर इसको पूरा सफाई करा दिए हैं तो अभी तो काफ़ी अच्छा है और सेफ्टी भी है। यहाँ पे बच्चे लोग क्रिकेट खेलते थे, जिसकी वजह से ऊपर का छानी पूरा खप्परों पर तोड़ फोड़ दिए थे और साइड का तो आंधी तूफान से पूरा गिर गया था, जो पूरा सुधर गया है और अभी रहने में भी ठीक लग रहा लग रहा है। ऐसा लग रहा था कि कहाँ जाऊँ ऐसे बरसात में पूरा इतना सारा सामान लेकर के कहाँ भी जाती, ना रूम मिलता ना लेने सामान लेने के लिए लोग मिलते, क्योंकि फ़िलहाल मैं अकेले हूँ तो थोड़ा सा दिक्कत परेशानी है। और वो मेरी गर्लफ्रेंड देख सकते हो कंबल ढका के सो रही है।
पे मैं छोटा सा डब्बा में पौधा लगाई हूँ जो बस ज़िंदा है। और ये तो अच्छे से खिल विल भी नहीं रहा है, ये वन मंथ हो गया फिर भी, क्योंकि शायद ये छोटा पड़ गया जिसकी वजह से थोड़ा सा ये अच्छे से नहीं खिल पा रहा है। अब मेरा गाड़ी को थोड़ा सा सांस लेने देते हैं, बहुत सो लिया, बहुत आराम कर लिया, तो अब खोलते हैं इसको। फ़िलहाल तो बारिश नहीं हो रहा है तो इसको ये लो मेरा गाड़ी हो गया रेडी अब घूमने जाने के लिए। गाइस तो ये जो कवर है इसको ढकने के बावजूद भी इसके अंदर में पानी घुस जाता है। और मैं उसको ऑनलाइन ऑर्डर की थी इसका कवर को, लेकिन उसमें वाटरप्रूफ दिया हुआ था, पर इसमें तो पानी अंदर घुस जाता है, कोई फ़ायदा ही नहीं होता, पर थोड़ा बहुत सेफ्टी रहता है। गाइस तो अब मैं जा रही हूँ घूमने के लिए, तो इस वीडियो को यहीं तक रखती हूँ। और आप लोगों की दुआ से मेरा घर बन के तैयार हो गया है, तो आप लोगों को बहुत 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 शुक्रिया। तो चलिए इस वीडियो को यहीं तक रखते हैं। उम्मीद करती हूँ वीडियो अच्छी लगी हो, अच्छी लगी तो लाइक कमेंट शेयर और सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care.